साल 1983, समुदर के बीचो बीच नाव से कुछ डाइवर्स अरेबियन सी में छहलांग लगाते हैं। वे समुदर के गहराईयों में कुछ ढूंडने जा रहे थे। गहरे समुदर में सता से कई मील नीचे, उन डाइवर्स को कुछ ऐसा मिला जो पूरी दुनिया के लिए चौका देने वाला एक विशाल नगरी। देखने में ऐसा लग रहा था, मानो आज के समय की कोई अर्बन सिटी समुदर के नीचे बसी हो। उची उची दिवारे, सीधी सड़के, मूर्तियां, महल और एक पूरा वेल प्लैंड शहर समुदर के अंदर। ऐसी नगरी देखकर वे सारे डाइवर्स हैरान हो गए। पत्थरों के सैंपल्स लेकर उनकी जाज करने पर पता चला कि ये पत्थर महाभारत के समय के हैं और ये वो नगरी है जिसके पारे में महाभारत में भी बताया गया है। जी हाँ दोस्तों, आज की हमारी ये खास वीडियो है श्री कृष्ण की नगरी द्वार कापर। आखिर क्या है इस रहस्यमय शहर का इतिहास। आखिर क्यूं डूबा ये शहर और आखिर क्यूं ये शहर भारत के इतिहास में कहीं खो गया। ऐसे ही और कही सवालों के जवाब हम आपको देने वाले हैं आज की हमारी इस खास डॉक्यूमेंटरी में तो दोस्तों वीडियो के अंग तक बने रहे हमारे साथ धर्ती जिसने अपने अंदर अर्बो सालों के रहस्यों को समेट रखाए जहां आए दिन नई नई प्राचीन सभ्यताओं की खोज हो रही है पर जब बात गहरे समुद्रकी होती है तो उसके अंदर छुपे रहस्यों के बारे में इंसान बहुत कम जानते है गुजरात के जहां नगर जिले में अरब साकर के टट पर बसी दुआरकान नगरी जिसे पाँच हजार साल पहले भगवान कृष्ण ने पसाया था भगवत पुरान के दस्वे सार के अनुसार कंस का वत करने के बाद श्रीक्रिष्ण पूरी यादव वन्ष के साथ मतुरा में रहने लगे कंस की मौत से क्रोधित होकर उसकी ससुर जरासंद ने मतुरा पर हमला बोल दिया एक के बाद एक जरासंद ने मतुरा पर सत्रह बार हमला किया इन लगतार हमलों से परिशान होकर श्री कृष्ण ने मतुरा छोड़ कर कहीं और जाना ही सही समझा। उन्होंने समुद्र के उपर एक विशाल नगरी के निर्मान का आदेश दिया। लेकिन समुद्र देव की आग्या के बिना ये मुम्किन नहीं था। तब श्री कृष्ण का निर्मान किया। द्वार का एक वेल प्लांड सिटी थी। ये सिटी आज के जमाने के अर्बन प्लानिंग को भी मारत दे सकती थी। सीधी सड़कें, सोने के महल, बड़े-बड़े दर्वाजे, पगीचे, तलाब और सब कुछ एक बहतरीन स्ट्रक्चर के साथ बनाया ग पूरे यादव वंश को मतुरा से द्वार का बुलवा लिया। इसके बाद उन्होंने मतुरा जाकर जरासंद और काला यवन से युद्ध किया। विजय होने के बाद श्री कृष्ण द्वार का नगरी को लौट आये और अपने परिवार के साथ खुशहाली से रहने लगे लेकिन जिस प्रकार इस धर्ती पर जन्म लेने वाला हर जीव सुख और दुख के बीच बंधा होता है। वैसे ही श्री कृष्ण भी इस चक्र का एक हिस्सा थे। कुछ समय बाद पांडवो और कौरवो के बीच महाभारत का युद्ध शुरू हुआ। जिसमें श्री जुनके सार्ती के रूप में एहम भूमिया निभाई। 18 दिनों तक ये भीशन युद्ध चलता रहा जिसमें पांडवो की जीत हुई। दोस्तों महाभारत के स्त्रीवर्ग के अनुसार जब कौरवो की माता गंधारी ने अपने पुत्रों का मृत शरीर देखा तो उन्हो ने श्रीकृष्ण को युद्ध के लिए दोशी ठेराया। उन्होंने क्रोध में आकर श्रीकृष्ण को श्राब दे दिया। कि जिस तरह उनके पुत्रों और वन्ष का आपस में युद्ध करके विनाश हुआ, ठीक उसी प्रकार 36 साल बाद श्रीकृष्ण के वन्ष का भ कौर श्राप था जो यादव वंच के शर्वनाश का कारण बना एक बार द्वारका के निकट एक पवित्र स्थल पिंडाक में कई बड़े बड़े साधु संत पधारे उन्हें देखकर श्री कृष्ण के पुद्र शाम और उनके कुछ दोस्तों ने रिशी मुनियों के साथ ए दोधित हो गये और उन्होंने उन लड़कों को श्राप दे दिया कि शाम एक लोहे के मुसल को जन देगा जो यादव वंच की विनाश का कारण बनेगा जब उन लड़कों ने देखा शाम की कपड़ों के अंदर से सच में एक लोहे का मुसल मिला शाम के नाना जी राजा उ जाल में चाह फसी और जब उसको चीरा गया तो उसके पेट से वही लोहे का टुकडा निकला। धुत हो चुके थे। धीरे धीरे उन्होंने एक दूसरे से ही लड़ना शुरू कर दिया। ये लड़ाई इतनी बढ़ गई कि यादव वंश के अंदर ही अंदर युद्ध होने लगे। उन्हें हिरन समझ कर उन पर तीर चला दिये। वो जहरीला तीर श्री कृष्ण के पैर में जाकर लग गया। और इसी प्रकार श्री कृष्ण भी इस लोग को छोड़कर अपने धाम लोट गये। जब अर्जुन को इस बात का पता चला तो वो दोड़ दोड़ कर द्वार का पहुचे। चहां का दृष्ण देखकर उनका दिल दर्द से काप उठा। पूरी द्वार का नगरी अगनी की चिता में जल रही थी। लेकिन अर्जुन ने होश्ट संभाला और श्री कृष्ण से किये वादे के अनुसार सभी और बच्चों को गो वहां से सुरक्षित बाहर निकाला। खाली होते ही द्वार का नगरी देखते ही देखते कुछ ही पलो में समुद्र के आचल में समागे और श्री कृष्ण की ये द्वार का हमेशा के लिए अरब सागर में कहीं खो गई। वर्तमान में द्वारका को दो हिस्सों में पाटा गया है, द्वारका और पेट द्वारका, द्वारका समुदर के किनारे बसा एक शहर है और पेट द्वारका समुदर के बीच बसा एक द्वीप, दोस्तों कई सालों तक पुराणों में द्वारका को सिर्फ एक कहानी और जू साल 1930 में खोच शुरू ही और पेट द्वारका के आईलेंड के कई रिमेंस मिले तब जाकर साल 1963 में यहां पहला आर्केलोजिकल एक्सकेवेशन किया गया जिसमें कई सारे पुराने आर्टिफेक्ट्स और मूर्तिया भी मिली इन फाइंडिंग्स से इंट्रेस्टिंग थियोर सामने आई जिसके मुताबिक श्रीकृष्ण द्वारका से अपने पूरे राज्य और एड्मिनिस्ट्रेशन देखते थे और वेश द्वारका में अपने परिवार के साथ रहते थे इसके बाद साल 1983 से 1990 के पीच में एक अंडर्वाटर आर्केलोजिस्ट्स डॉक्टर S.R. और उनकी टीम इस मिशन को पूरा करने के लिए आ गया ही। पानी के अंदर बहुत दिनों तक ठूंडने के बाद उन्हें पानी के नीचे एक अदभुद नगरी के अफशेश मिले। उस नगरी की दिवारों की मजबूत नीव के साथ कई पत्थर, खंबे, मूर्तियां, इ अफशेश मिले, वो श्री कृष्णी की नगरी द्वार का के ही थे। इस बात की पुष्टी करने के लिए आर्केलोजेस्ट ने उन पत्थरों की कार्बन डेटिंग निकालने का फैसला किया। कार्बन डेटिंग एक ऐसी प्रोसेस होती है, जिसमें एक्सपेरिमेंट के थ 3126 BCE में हुआ था। माभारत के हिसाब से द्वारका का निर्मान भी द्वापर युग में ही हुआ था। और इन पत्थरों की कार्बन डेटिंग निकालने के बाद पता चला कि ये पत्थर उस समय से काफी क्लोजली रिलेटेड है। लेकिन दोस्तों पत्थर तो किसी भी स अमेके हो सकते हैं। तो फिर इस बात का स्ट्रॉंग एविडेंस कैसे कंसीडर किया जा सकता है। इसलिए आर्केलोजेस ने समुद्र के अंदर मिली नगरी का एरिया नापना शुरू किया। और सर्प्राइजिंगली इस एरिया का मेजर्मेंट था 12 योजन जो कि भागव पुरान के हिसाब से उस धर्ती का माप था जो श्री कृष्ण को द्वारका के निर्मान के लिए समुद्र देव ने प्रतान की थी। सिर्फ यहीं नहीं इस स्थान पर बड़ी संख्या में लंगर भी पाए गये। जिससे ये पता चलता है कि द्वारका एक एतिहासिक पोर सर्वी आफ इंडिया ने इसे फिर से शुरू किया और आज भी ये एसकेवेशन जारी है। दोस्तों एक थियोरी के मुताबिक आज से 3500 साल पहले जिस जमीन के टुकडे पर द्वारका नगरी बनी थी वो समुद्र की सता पर हुआ करती थी। लेकिन जैसे जैसे सी लेवल बढ़ा शिरी कृष्ण की नगरी पानी में डूब गई। लेकिन फिर सवाल ये भी है कि सी लेवल धीरे धीरे बढ़ता है। और महाभारत के महाप्रस्थानिक पर्व के अनुसार अर्जुन की आँखों के सामनी द्वारका के टट से टकरा रही। लहरों ने एक पल में प द्वारका ही नहीं ऐसी और भी बहुत डिस्कवरिज हैं जो ये प्रूफ करती हैं कि इस धरती पर इंसानों की एक्जिस्टेंस सिर्फ हडपा मुहंजोदारों के समय की नहीं बलकि उससे भी हजारों वर्ष पहले की है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो जूर बताएं कि हमें और किस टॉपिक पर वीडियो बनाना चाहिए। वीडियो को अन तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।